बिशिष्ट हिंदी के लिए कक्षा 11 से पहला पाठ उस तक का नाम अभिव्यक्ति और माध्यम जन संचार माध्यम जैसा कि आप चित्र को देख रहे हैं यहां पर जो चित्र आपको दिखाई दे रहा है इसमें आप देख रहे हैं कि बीच में लिखा है मीडिया इसमें इंटरनेट है टेलिविजन है न्यूस पेपर्स है रेडियो मैगजीन यह सारी आपको आपको चित्र में दिखाई दे रहे हैं बहुत सारे समाचार हमें रेडियो से प्राप्त होते हैं, रेडियो में समाचार आते हैं, हमारे नगर के समाचार, विदेश के समाचार, विदेशों के समाचार हम रेडियो से भी सुनते हैं, जहां पर इंटरनेट की सुविधा नहीं है, जहां पर टेलिविजन की सुविधा एक उपकरण के द्वारा देख लेते हैं और देख लेते हैं कि वहाँ पर क्या चल रहा है हम अपने घर में बैठे हुए अमेरिका में गत होने वाली गतिविधियों को टेलिवीजन के माध्यम से देखते हैं और न्यूस पेपर्स जिसको कुछ लोग अकबार कहते हैं कुछ न्यूस पेपर कहते हैं जिसको कहा जाता है न्यूस पेपर जो आपके घरों में आते हैं तो आज हम इसी के बारे में चर्चा करेंगे कि यह सारे काम किस तरह से करते हैं जल संचार माध्यम संचार के बिना जीवन संभव नहीं है मानव सभिता के विकास में संचार की सबसे महत्वपून भूमिका रही है संचार दो या दो से अधिक व्यक्तियों के बीच सूचनाओं विचारों और भावनाओं का आदान प्रदान है इस तरह संचार एक प्रक्रिया है जिसमें कई तत्व सम्मिलित होते हैं संचार के कई प्रकार हैं जिसमें मौखिक और अमौखिक संचार के अलावा अंतर व्यक्तिक, अंतर व्यक्तिक, समुभ संचार और जन संचार प्रमुक होते हैं तो प्रस्तुत आपके सामने आपने देखा कि संचार के बिना मनुष्य का जीवन संभव नहीं है, संचार नहीं होगा, तो हम अपनी बात को प्रसारित नहीं कर पाएंगे, दूसरों की बातों को सुन नहीं पाएंगे. जन संचार के कई मामलों में संचार के अन्य रूपों से अलग हैं, जन संचार सूचना, सिक्षा और मनुरंजिन के अलावा एजिंडा तै करने का काम भी करता है, भारत में जन संचार के बिविन्य माध्यमों का प्रभाव बढ़ता जा रहा है, जन संचार माध्यमों का लोगों पर सकारात्मक्त के साथ साथ नकरात्मक प्रभाव भी पढ़ता है, इन नकरात्मक प्रभावों के प्रती लोगों का सचेत होना बहुत जरूरी है, जैसे कि आपने देखा कि जन संचार के माध्यम हमें सकारात्मक तठ्थ देते हैं, साथ में नकरात्मक बहुत सारे बिंदू भी हमें परोस्ते हैं, हमें स्वर विवेक से यह तै करना हैं कि हम कौनसी बात को स्वीकार करें और कौनसी बात को अस्वीकार करें, नकरात्मक कई प्रकार के विज्यापन होते हैं, जो भ्रामक प्रचार करते हैं, जिनसे हमें विवेक के आधार पर ही आगे निपटना होता है, संचार की परिभाशा और महत्व जो हम आपको यहां पर दिखा रहे हैं उसको ध्यान से देखिए और आपकी कॉपी में भी साथ साथ लिखने जाईए हम इसको पढ़ने के साथ साथ आपको समझाएंगे भी संचार की परिभाशा और महत्व इस प्रकार से हैं यदि समाज में रहना है और उसके विविन किरिया कलापों में किस्सा लेना है तो यह बिना बादचीत या संचार के संभब नहीं है संचार यानि संदेशों का आदान प्रदान आपका कोई दोस्त आपको चुप बैठा देख पूछ सकता है कि आप किसी से नाराज है या किसी बात पर उदास है इसका अर्थ यह हुआ कि जैसे आप कुछ कहकर संचार कर रहे होते हैं उसी तरह कुछ न कुछ कहकर भी आप संचार कर रहे होते हैं आपने कुछ नहीं बोला इसका अतातपर यहां लगाया जाता है कि आप आसपास के व्यक्तियों से किसी बात से खपा हैं आप उनसे बात नहीं करना चाहते हैं तो यहां आपने देखा कि यदि हम बात करते हैं तो भी हमारा संचार माध्यम चलता है और यदि हम बात नहीं करते हैं तो हम दूसरे प्रकार का संचार यहां पर प्रदर्शित करते हैं हम चाहें या ना चाहें अपने द्यानिक जीवन में हम संचार के किये बिना रही नहीं सकते। किसी ने किसी प्रकार का संचार हमारे द्यानिक जीवन में हमारे आसपास के माध्यम में प्रसारित होता ही रहता है। वास्तों में संचार जीवन की निशानी है, बिना संचार के जीवन शून्य है, जीवन में जीवन नहीं है, जीवन तता नहीं है, मनुष्य जब तक जीवित है, वहां संचार करता रहता है, यहां तक कि एक बच्चा भी संचार के बिना नहीं रह सकता, बहर रोकर या चिल्ला कर अपनी मा का ध्यान अपनी और खीषता है इस तरह से संचार खत्म होने का अर्थ है ब्रत्यू ब्रत्यू के पश्चात व्यक्ति के सारे वारतालाब समाथ हो जाते हैं जब तक वो जीवित होता है अपने संचार को बनाए रगता है अपनी और लोगों का ध्यान अक्रिष्ट करता रहता है अपनी गतिविदियों से, अपनी वानी से, अपने हावभाव से, किसी भी प्रकार से वो आसपास के वातावरन को अपने लिए जीवन्त बनाए रहता है और ब्रत्यू के बाद ये कुछ भी संभव नहीं होता वैसे तो प्रकृती में सभी जीव संचार करते हैं लेकिन मनुष्य की संचार करने की शमता और कौशल सबसे बहतर है मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है वह समाज में निवास करता है वह कहीं भी अकेले नहीं रह सकता क्योंकि उसे अपने आसपास के प्राणियों के साथ वारतालाब करने की आदत होती है और उसे सामाजिक प्राणी के रूप में विकसित करने में उसकी जंचार शमता की सबसे बड़ी भूमी का रही है परिवार और समाज में एक व्यक्ति के रूप में हम अन्य लोगों से संचार के जरिये ही संबंद स्थापित करते हैं और रोजमर्रा की जरूरतें पूरी करते हैं संचार ही हमें एक दूसरे से चोड़ता है गौर से देखिए आपने देखा होगा कि हमारे आसपास जो भी माध्यम है उसमें हमारी जीवन्तता हम संचार द्वारा ही प्रदर्शित करते हैं सभ्यता की विकास की कहानी संचार और उसके साधनों के विकास की कहानी है मनुष्य ने चाहे भाशा का विकास किया हो या लिपी का या फिर छपाई का इसके पीछे मूल इच्छा संदेशों के आदान प्रदान की ही थी आपने देखा जब आपके हाथ में मोबाइल आया तो आपने सबसे पहले क्या किया अपने मित्रों को फोन लगाया अपने मोबाइल पर वार्टसेप आउन किया और आपने वार्टसेप के द्वारा संदेशों का आदान प्रदान प्रारंब कर दिया अर्थात बिना किसी भी आदान प्रदान और संचार के बिना आप अपने आपको अधूरा अनुभव कर रहे थे। दरसल संदेशों के आदान प्रदान में लगने वाले समय और दूरी को पाटने के लिए ही मनुष्य ने संचार के माध्यमों की खोज की। मनुष्य निरंतर ही संचार के माध्यमों की खोज करता रहा। प्राचीन काल में वह आवाज लगा कर विविन प्रकार की आवाजों को परिवर्तित करके संचार करते थे। और आज हमारे पास में शब्द है, वानी है, छपाई है, हम लेखन के द्वारा भी संचार कर सकते हैं। संचार और जन संचार के विविन्यमाध्यमों, तेलीफोन, इंटरनेट, फैक्स, समाचार पत्र, रेडियो, टेलीविजन और सिनेमा आदी के जरिये, मनुष्य संदेशों के आदान प्रदान में एक दूसरे के बीच की दूरी को और समय को लगातार कम से कम करने की कोशिश कर रहा है। विविन्य प्रकार के माध्यम जो हमारे आसपास हैं, वो संचार को कम समय में प्रसारित करने के लिए उप्योग में लाए जाते हैं। यही कारण है कि आज संचार माध्यमों के विकास के साथ न सिर्फ भगौलिक दूरियां कम हो रही हैं, बलकि सांस्कृतिक और मानसिक रूप से भी हम एक दूसरे के करीब आ रहे हैं। कुछ लोग मानते हैं कि आज दुनिया एक गाउ में बदल गई है, पूरी दुनिया एक छोटे से रूप में समाहित हो गई है, जहां हम कहीं भी बैठ कर कितनी भी दूर बैठे प्रानी से वारतला कर सकते हैं। दुनिया के किसी भी कोने में कोई घटना हो, जन संचार माध्यमों के जरिए कुछ ही मिन्टों में हमें खबर मिल जाती है। अगर वहां किसी टेलिविजन समाचार चैनल का समबाददाता मौजूद हो तो हमें वहां की तस्वीरें भी तुरंट देखने को मिल जाती हैं। जैसा कि आपने वर्तमान समय में देखा, कोरोना जिस प्रकार से प्रसारित हुआ और उसके जो समाचार थे, हमने यह जाना कि यह कहां से फैला, किस प्रकार फैला और कितने प्राणी इसके द्वारा संक्रमित हैं। तो यह हमें कैसे पता लगा? क्योंकि हमारा जनसंचार माध्यम बहुत ही सशक्त है। आज विदेश के किसी भी नगर में कोई घटना होती है और कुछी शणों में हमें उसकी जानकरी राप्त हो जाती है। यह भी जनसंचार माध्यम के द्वारा ही होता है। 11 सितंबर 2001 को अमेरिका में वर्ल्ड ट्रेट सेंटर पर आतंकवादी हमले को पूरी दुनिया ने अपनी आखों के सामने घटते हुए देखा। इसी तरह आज टेलिविजन के परदे पर हम दुनिया भर के अलग अलग शेत्रों में घट रही घटनाओं को सीधे प्रसारण के जरीए ठीक उसी समय देख सकते हैं। संचार का शाब्दिक अर्थ क्या है और इसकी परिभाशा हम किस प्रकार से बना सकते हैं। संचार क्या है? संचार शब्द की उपत्ति चरधातू से हुई है जिसका अर्थ है चलना या एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुँचना। जिस तरह ताप संचार में गर्मी एक बिंदू से दूसरे बिंदू तक पहुँचती है। उसी तरह टेलीफोन के तार या बेतार के जरिये मौखिक या लिखित संदेश को एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजने को भी संचार ही कहा जाता है। लेकिन हम यहां जिस संचार की बात कर रहे हैं उससे हमारा तातपरिय दो या दो से अधिक व्यक्तियों के बीच सूचनाओं, विचारों और भावनाओं का आदान प्रदान होता है। बशुहूर संचार शास्त्री बिलवर श्रेम के अनुसार संचार अनुभवों की साजेदारी है। जैसे कि आपने देखा है, जब आप इस पार्ट को पढ़ रहे हैं, तो आप अपने मित्र को मोबाइल के द्वारा बताएंगे कि मुझे इस पार्ट में क्या अच्छी तरह समझ में नहीं आया। और आप ये भी बोलेंगे कि इस पार्ट में जो समझाया गया वो थुड़ा से कम था। ये जो बातें आप अपने दोस्तों से करेंगे ये भी संचार ही है। दरसल एक दूसरे से संचार करते हुए हम अपने अनुभवों को ही एक दूसरे से बाटते हैं। लेकिन संचार सिर्फ दो व्यक्तियों तक सीमित परिघटना नहीं है। जैसे कि आपने देखा है, यदि टेलिविजन पे कुछ प्रसारण हो रहा है, तो उसको एक बड़ा समुदाय देखता है। तो हम ये तो नहीं कह सकतें कि संचार सिर्फ दो व्यक्तियों या चार व्यक्तियों के बीच की घटना है, संचार का विस्तार असीमित है, जहां तक भी जाता है, लोग उस संचार का अनुभावल करते हैं, उसका लाब लेते हैं, संचार के तहत सिर्फ दो या दो से अधिक व्यक्तियों में ही नहीं, हजारों लाखों लोगों के बीच होने वाले जन संचार तक को शामिल किया जाता है, इस प्रकार सूचनाओं, विचारों और भावनाओं को लिखित, मौखिक या द्रश्य, श्रव्य, माध्यमों के जरिये सफलता पूर्वक एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुँचाना ही संचार है, बार-बार आपको यही प्रक्रिया समझाई जा रही है कि संचार क्या होता है, संचार का अर्थ है साधरन भाषा में संचरन, इस प्रक्रिया को अन्जाम देने में बदद करने वाले तरीके संचार माध्यम कहलाते हैं, संचार एक घटना के बजाए प्रक्रिया है, एक ऐसी जीवन्त प्रक्रिया जिसमें सूचना तेने और पाने वाले की सक्रिय भागिदारी जरूरी है, दोनों के सक्रिय भागिदारी से ही यह प्रक्रिया पूरी होती है, अगर दोनों में से कोई एक संचार के लिए अनिच्छुक है, तो संचार प्रक्रिया का आगे बढ़ना मुश्किल होता है, इस अर्थ में संचार अंतरक्रियात्मक इंटर एक्टिव प्रक्रिया है, जैसे कि आपने देखा है, आप अपने किसी साथी को फोल लगा रहे हैं, और वह अन्यत्रव व्यस्ट है, वो आपसे बात नहीं करता है, वहाँ पर आपका संचार बंद हो जाता है, और जब उसे समय मिलता है, तब वह आपसे बाते करने के लिए, आपसे संचार करने के लिए तत्पर होता है, तो संचार की प्रक्रिया दोनों तरफ से होती है, यदि कोई व्यक्ति बात करना चाहे, तो वह संचार के लिए तत्पर होता है, और यदि कोई बात नहीं करना च जहता है तो वहाँ पर संचार बंद हो जाता है संचार के प्रमुक तत्व कौन-कौन से होते हैं संचार की प्रक्रिया में कई चरण या तत्व सम्मिलित हैं संचार प्रक्रिया की शुरूत या संचारक से होती है जब स्रोत या संचारक एक उदेश के साथ अपने किसी विचार, संदेश या भावना को किसी और तक पहुचाना चाहता है तो संचार प्रक्रिया की शुरुवात होती है जैसे आप स्वयम को स्रोथ या संचारक मान लें और आपको इतिहास की एक किताब चाहिए इसके लिए आपको अपनी कक्षा के एक वित्र से आग्रह करना पड़ेगा इस तरह जैसे ही आप किताब मांगने की सोचते हैं संचार की प्रक्रिया प्रारंब हो जाती है मस्तिश्क में विचार आते ही संचार प्रारंब हो जाता है जाहिर है कि किताब मांगने के लिए आप अपने मित्र से बाचीत करेंगे या लिख कर संदेश भेजेंगे बाचीत या संदेश भेजने के लिए आप भाशा का सहरा लेते हैं भाशा ही हमारी अभिव्यक्ती का सशक्त माध्यम होता है भाशा असल में एक तरह का खूट चिन या कोड है आप अपने संदेश को उस भाशा में पूटी क्रत्क या एनकोडिंग करते हैं यहां संचार की प्रक्रिया का दूसरा चरण है सफल संचार के लिए यहां आवश्यक है कि आपका मित्र भी उस भाशा यानि कोड से परिचित हो जिसमें आप अपना संदेश भेज रहे हैं इसके साथ ही संचारक का एनकोडिंग की प्रक्रिया पर भी पूरा अधिकार होना चाहिए साथ ही उसे अपने संदेश के मताबिक बोलना या लिखना भी आना चाहिए इसके बाद संचार प्रक्रिया में अगला चरण स्वयम संदेश का आता है संचार प्रक्रिया में संदेश का बहुत अधिक महत्व है किसी भी संचारक का सबसे प्रमुक उदेश अपने संदेश को उसी अर्थ के साथ प्राप्त करता तक पहुँचाना है नहीं तो अर्थ का अनर्थ हो जाएगा इसलिए सफल संचार के लिए जरूरी है कि संदेश को लेकर खुद पूरी तरह सपष्ट हो कि वह क्या कहना चाहता है संदेश जितना ही सपष्ट और सीधा होगा संदेश के प्राप्त करता को उसे समझना उतना ही आसान होगा यहां हम इस प्रकार से समझ सकते हैं, यदि हमारे पास में हमारे किसी मित्र का संदेश उस भाशा में आता है, जिसका हमें ग्ञान नहीं है तो हम उस संदेश को समझने में असमर्थ होते हैं यदि संदेश उस भाषा का होता है जिसका ज्ञान हमें है तो वह संदेश हमारे तक पहुँचता है तो संदेश में दोनों ही संचारकों के बीच में भाषा का एक समान होना आवश्यक होता है लेकिन संदेश को किसी माध्यम या चैनल के जरीए प्राप्त करता तक पहुँचाना होता है जैसे हमारे बोले हुए शब्द द्वनी तरंगों के जरीए प्राप्त करता तक पहुँचते हैं जबकी द्रश्य संदेश प्रकाश तरंगों के जरीए पहुँचते हैं इसी तरह वायू तरंगों के जरिये भी संदेश पहुँशते हैं जैसे खाने की खुश्बू हम तक वायू तरंगों के जरिये पहुँशती है इसपर्श या छूना भी एक तरह का माध्यम है इसी तरह टेलीफोन, समाचारपत्र, रेडियो, टेलिविजन, इड़नेट और फिल्म आधी विविन्नमाध्यमों के जरिये भी संदेश प्राप्त करता तक पहुँचाया जाता है इसमें आपने अभी देखा कि संदेश वायू तरंगों के द्वारा पहुँचते हैं जैसे कि आप जानते हैं, कुछ कक्ष आपने देखे हैं, जो पूरी तरह से कांच के बने होते हैं उसके अंदर यदि कोई व्यक्ति कोई वारता लाप करता है, वो आपको सुनाई नहीं देता क्योंकि वायू तरंगे उस कांच के कारण वहाँ पर रुख जाती हैं यदि हम बशती हुई गंटी के उपर कोई कांच का पात्र रख दें, तो हमें उस गंटी की आवाज सुनाई नहीं देती अर्थार्थ, ध्वनी को विचरन करने के लिए वायू की या तरंगों की आवशक्ता होती है जब तक कोई माध्यम न हो, ध्वनी एक स्थान से दूसरे स्थान पर नहीं जाती और वायू, एक स्थान से दूसरे स्थान पर ध्वनी को प्रसारित करने का कार्य करती है प्राप्त करता यानि रिसीवर, प्राप्त संदेश का कूट वाचन यानि उसकी डिकोडिंग करता है डिकोडिंग का अर्थ है प्राप्त संदेश में नहित अर्थ को समझने की कोशिश यह एक तरह से एनकोडिंग की उल्टी प्रक्रिया है इसमें संदेश का प्राप्त करता उन चिन्नों और संकेतों के अर्थ निकालता है जैसा कि आप करते हैं आपके मित्र का कोई संदेश आता है पहली बात तो उसकी भाषा आपको समझ में आना चाहिए जो संदेश आता है उसको आप पढ़ते हैं और समझने का प्रयास करते हैं कभी-कभी आपके मित्र ने या किसी व्यक्ति ने ऐसा संदेश दिया है जिसकी भाषा आप समझ नहीं पा रहे हैं भाषा आप समझ रहे हैं तो उसका तात्पर नहीं समझ पा रहे हैं तो वहाँ पर संदेश आप तक पूरी तरह से नहीं पहुच पाता है। जाहिर है कि संचारक और प्राप्तकर्ता दोनों का उस कोड से परिचित होना जरूरी है। संचार प्रक्रिया में प्राप्तकर्ता की भी अहम भूमिका होती हैं। क्योंकि वही संदेश का आखरी लक्ष होता है, राप्त करता कोई भी हो सकता है.